दोस्तों आप लोग देख रहे हैं ये हमारे पास Timer है, washing machine का है। बहुत से washing machine में जो हमारे Timer है प्रॉब्लम आता है कि जैसे Timer फ्री हो जाता है या फिर क्या नाम है ये एक ही तरफ चलता है दूसरी तरफ नहीं चलता है। तो बहुत सारी ऐसी कंडीशन होती है जैसे हमें पता चलता है कि भैया Timer जो है हमारा ख़राब है। आप टेक्नीशियन को बुलाते हैं और अच्छा खासा पैसा आपका चार्ज होता है। सो गाइस वीडियो पे बने रहें। आप मार्केट से Timer लेने जाते हैं, Timer आपका मिल जाता है, लेकिन आप लोग क्या है कि आपको पता है कि मैं अगर सेम कलर का तार मिल गया तो मैं जहाँ जहाँ wire को काटूंगा वैसे वैसे इसको वहाँ पे जोड़ दूंगा, तो आपका जो Timer है वो connection आपका चल जाएगा और जो प्रॉब्लम है वो आपकी दूर हो जाएगी। लेकिन 98% कंडीशन में क्या होता है कि जो आप पुराना Timer निकालते हैं और जो नया Timer लेके आते हैं, आपके यहाँ सात तार तो इसके अंदर है और जो आप नया लेके आएंगे वो भी सात तार होगा। लेकिन प्रॉब्लम ये होता है कि उस सात तार में और इस सात तार में क्या होता है कि तारें जो है वो अलग-अलग होती हैं। तो बहुत से लोग ये सोचते हैं कि अगर हमने wire जो है गलत लगा दिया तो हमारा कहीं शॉर्ट सर्किट ना हो जाए washing machine में और चीज़ नुकसान ना हो जाए और हमारा मशीन में ख़राब ना हो जाए, मोटर ना ख़राब हो जाए, बहुत सारी चीज़ें तो होती हैं। सो गाइस सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि जो हमारा Timer का connection चलता है ये हमारा सीरीज में चलता है। अगर आप कोई भी गलत तार अगर लगाते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, शॉर्ट सर्किट होने की संभावना नहीं होती है, क्योंकि ये सीरीज के थ्रू काम करता है। अब आप लोग सीरीज नहीं मालूम होगा तो जो टेक्नीशियन भाई हैं वो लोग समझ जाएंगे कि सीरीज क्या चीज़ होता है। तो ये सीरीज में काम करता है, इसमें शॉर्ट सर्किट होने के चांसेस नहीं होते हैं। सो गाइस अब आते हैं अपने मेन टॉपिक पे कि अगर आपके जो wire हैं वो अलग-अलग होंगे तो आप कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि हम ये जो सातों wire हैं उसको कहाँ-कहाँ कैसे लगाएं। सो गाइस वीडियो पे बने रहें क्योंकि आप लोगों के लिए ही वीडियो बनाया है, और कमेंट ज़रूर करना, channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना क्योंकि बहुत मुश्किल से आप लोगों के लिए वीडियो लेके आना पड़ता है। सो गाइस आप देखेंगे कि जब washing machine में देखेंगे कि, कि यहाँ पे पहले एक दो तीन चार, चार तार एक तरफ होते हैं और जो तीन तार हैं वो एक तरफ होते हैं, और बीच में क्या होता है आपका गैप होता है बहुत ज़्यादा सा। सबसे पहले हम आते हैं यहाँ पे, एक बार आपको मैं समझा देता हूँ तरीके से, तो आप लोग क्या है कि आप भूलेंगे नहीं। जब आप नया Timer लेके आएंगे तो ये जो तीन, तीन तरफ ये जो तार दिख रहे हैं आपके यहाँ पे, तो इसमें से एक तार जो होती है बहुत लंबी होती है, और क्या है कि जहाँ पे ये चार तार हैं इस चार तार में से दो wire लंबा होता है, और मैं आपको बता दूं कि तारें कोई भी हो, तारें कैसी भी हो, आपको घबराना नहीं है, शॉर्ट सर्किट नहीं होगा। अगर तार आप अदला बदली भी लगा देंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन ये ध्यान रखिए जहाँ चार तार हैं और जहाँ सिंगल तार है वो चीज़ थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा। अब आते हैं इसको कनेक्शन के बारे में। जहाँ पे ये तीन तार है, पहले मैं यहाँ से शुरू करता हूँ कि जब आप तीन तार देखेंगे तो सबसे जो किनारे वाला होता है ये हल्का सा क्या होता है कि ये गुलाबी टाइप का होता है, तो ये हमारा होता है बर्जर का होता है। अब इसमें क्या होता है कि जब आपके कपड़े धुल जाते हैं तो ये क्या करता है कि फेस को भेज देता है, अपने इस पे भेज देता है। और जो है जैसे हमारा एक यहाँ पे बर्जर लग गया तो उसको न्यूट्रल फेस चाहिए होता है। न्यूट्रल तो उस बर्जर का होता है, वो नीचे जाता है, वो डायरेक्ट ले लेता है। और जो फेस होता है वो हमारा टाइमर जब आपका पूरा होने वाला है तो, तो ये कमांड इसको दे देता है और करंट जो है उसको जो आपका आवाज़ करने वाला बर्जर होता है उसको मिल जाता है, तो वो बजने लग जाता है। तो इसमें आपको कोई नहीं शक है, 99% क्या होता है कि ये सबसे किनारे ही तो होता है और ज़्यादातर तार इसी, इसी कलर में होता है, ये हमारा बर्जर का होता है। अब आपके पास देखेंगे कि अब आपके पास छः wire बची हैं, तो अब मैं इसके दूसरे wire पे आता हूँ। तो आप देखेंगे इन जो दो wire है आपकी, जो तीन wire में से दो wire हैं, जब आप नया टाइमर लाएंगे तो उसमें से क्या होगा कि एक wire जो होता है वो छोटा होता है और जो एक wire होता है वो बहुत बड़ा होता है। तो जो wire इन दोनों में से सबसे बड़ा हो वो आपको नीचे भेजना है फेस लाने के लिए। फेस लाने के लिए क्या होता है कि अगर हम टाइमर को हटा भी देंगे तो इसमें से क्या होता है कि जैसे एक तार होता है, जैसे ये हमारा मान लो इसमें तीनों में तीन में से एक तार है आपका। अब उसमें से क्या होता है कि जैसे मोटर को हम इस पे शॉर्ट करेंगे तो लेफ्ट घूमता है, उसमें से निकाल के उधर राइट साइड करेंगे तो वो क्या होता है कि लेफ्ट राइट घूमता है। तो इसी कंडीशन में क्या होता है कि ये फेस लेने के लिए जो लंबा wire होता है वो नीचे जाने के लिए बनाया होता है कि ये इसको नीचे से करंट लाना है, टाइमर को कनेक्शन देना है। उसके बाद क्या होता है कि इसमें से हमारा जो एक wire बचेगा, जैसे मान लो हमने पहला नंबर तो हमारा ये क्या है बर्जर का हो गया, अब जो दूसरा wire जो हो गया हमारा, ये हमारा फेस लाएगा नीचे से। अब उसके बाद क्या है कि ये यहाँ पे देखेंगे कि जो हमारा जो ये दूसरा wire होगा ये बड़ा नहीं होगा, ये क्या होगा छोटा होगा, और यहाँ पे क्या होगा आगे थिम्बल लगे होते हैं। तो आपको क्या करना है, ये जो हमारा wire होता है ये हमारा होता है सिलेक्टर स्विच का होता है, जो हमारा सिलेक्टर स्विच का जो कॉमन होता है जो सबसे अलग लगा होगा, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान देना है। इसमें क्या करता है कि सिलेक्टर स्विच पे जाता है और वो नॉर्मल और हाई का स्पीड बनाता है, मतलब कि काफ़ी लंबा चक्कर मारेगा फिर जाके वो लेफ्ट लेगा, तो वो उस कंडीशन के लिए होता है। तो जो छोटा wire होगा आपका वो हमारा सिलेक्टर स्विच का जाएगा, कॉमन में जाएगा। अब आते हैं यहाँ चार तार में। चार तार में अब आपको मैं बता दूं कि जब आप नया टाइमर देखेंगे तो चार तार में से दो wire जो है वो लंबी होंगी।
कलर कोई से भी हो, सेम सेम भी कलर हो सकते हैं और कलर वाइज अलग अलग भी हो सकते हैं। उनमें आपको कोई भी प्लस माइनस या न्यूट्रल फेस का कोई मतलब नहीं होता है। वो जो दो wire होती हैं वो हमारा कंडेंसर में जाती हैं, जो हमारा कैपेसिटर लगा होता है नीचे मोटर के साथ अटैच होता है। तीन तार में एक तार तो हमारा मोटर का कॉमन होता है और जो दो wire होती हैं वो उसमें हमारा कैपेसिटर लगता है और वही दो कैपेसिटर का पावर जो हमारा जो लंबे wire होते हैं वो उन्हीं में जाता है। तो ये दो तार हमारे यहाँ पे बुक हो जाते हैं जो लंबे लंबे wire होते हैं इन चारों में से। अब उसके बाद क्या होता है कि ये जो दो, जैसे मान लो हमने एक एक हमने एग्जाम्पल के तौर पे जैसे दो wire हमारे मोस्टली यही होते हैं रेड और येलो, तो आप देखेंगे ये दो wire हमारे बचते हैं। इसके अंदर क्या हुआ, छोटे छोटे तार होंगे, इसमें क्या हुआ थिम्बल लगा होता है, ये थिम्बल लगे होते हैं और ये जो दोनों wire होते हैं वो हमारे जाते हैं सिलेक्टर स्विच के आ, मतलब कि स्पीड के लिए जाते हैं। वो बिल्कुल बगल बगल में लगे होंगे ये, तो वो वहाँ पर आपको लगा देना है। एक जो सबसे अलग अलग दूर लगा होगा उसके आसपास कुछ भी नहीं होगा, तो वो तो हमारा तीसरे तीन में से कोई जो छोटा wire होगा वो लगेगा और जो हमारा जो हमारे ये दो जो ये चार तार में दो छोटे छोटे होंगे ये हमारा सिलेक्टर स्विच में वहाँ पे क्या होगा दोनों पास पास लगे होंगे। तो ये चीज़ आपको ध्यान देना है। तार आप अदला बदली कर देंगे तो कोई मतलब, अगर आपका लो पे हाई स्पीड घूम रहा है तो थोड़ा तार अदला बदली कर देंगे। और अगर आपको, अगर आप तब भी समझते हैं कि ये सिलेक्टर स्विच है हमें पंगा समझ में नहीं आ रहा है, तो ये जो आप एक चीज़ और बता दूं कि जो हमारे चार तार में से दो तार होंगे वो सबसे नीचे जाएंगे और जो हमारा तीन में से ये जो लंबा तार है वो हमारा कॉम मतलब कॉमन लेके आएगा, फेस लेके आएगा। और ये हमारे यहाँ के जो चार तार होंगे ये हमारे कैपेसिटर पे जाएंगे। अब उस कंडीशन में क्या होगा, अगर आपको सिलेक्टर स्विच नहीं लगाना है तो इसमें से जो जो छोटा wire है जिसमें थिम्बल लगा हुआ है उसको क्या करना है, इन दो जो छोटे तार होते हैं इसमें से किसी एक पे आपको शॉर्ट कर देना है। शॉर्ट कर देंगे तो तब भी आपका जो सिलेक्टर स्विच का है वो काम नहीं करेगा। सिलेक्टर स्विच अगर नहीं है तब भी क्या है, जब आप इसको शॉर्ट कर देंगे तो ये ओनली नॉर्मल मोड पे काम करेगा। और जो भी इसमें लो हाई का है, अगर आप हाई पे चिपका देंगे तो ये हाई पे चलेगा, अगर लो पे कर देंगे तो लो पे होगा। तो ये ऐसे ही वर्क करता है। बाकी अगर आप लोग को समझ में ना आए तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको कोशिश करूंगा कि आपके जो सवाल है उसको जवाब दूँ। तो इसी प्रकार से ये वायरिंग होता है। तारें बहुत ज़्यादा अलग अलग होती हैं, तारों को आप लोगों को घबराना नहीं है, बिल्कुल अच्छे से आपको वायरिंग कर देनी है। सो गाइस नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।